और हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ राम और आपसे का फिर से स्वागत करता हूँ मेरे अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज मैं आपसे एक बहुत ही क्रिएटिव प्रोफेशनल पोस्ट डिजाइन करना सिखाऊंगा प्रोडक्ट के लिए, जैसे कि मैंने परफ्यूम प्रोडक्ट के लिए डिज़ाइन किया हुआ है। ऐसा कुछ क्रिएटिव सिंपल डिज़ाइन करेंगे स्टेप बाय स्टेप, तो प्लीज़ बने रहिए इस वीडियो में स्टार्ट टू एंड तक। तो दोस्तों आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करिएगा, ताकि आपसे क्या पाए कुछ नया क्रिएटिव डिजाइन सीखने मिले रोज़। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। हम आगे Photoshop सीसी में मैं जाता हूँ फाइल में और यहाँ पे एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे मैं साइज रखता हूँ one zero eight zero width height से मैं सेवेंटी टू रेजोल्यूशन करूँ आर जी बी और ये फाइल नेम देता हूँ मैं पोस्ट एड्स और यहाँ से क्रिएट कर लेता हूँ। तो ये हमारा डिज़ाइन साइज आ गया। अब मैंने कुछ इमेज ले हुए, इनका लिंक आपसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस इमेज को मैंने एआई से जनरेट किया हुआ है एडोबी के फायरफ्लाई से, तो इसका प्रॉम्प्ट आपसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस इमेज को मैं यहाँ पे लेयर में जाऊँगा और इसका डुप्लीकेट लिखा लूँगा, कंट्रोल जे प्रेस करूँगा, इसे इस तरह मैं ड्रैग करूँगा और ला के यहाँ पे इस तरह रख लूँगा, कंट्रोल टी प्रेस करूँगा और यहाँ से इसे इस तरह मैं लेफ्ट साइड में ले जाके इसे छोटा करूँगा इस तरह, इसे बिल्कुल सेंटर में रखूँगा मैं, थोड़ा सा नीचे से इस तरह मैं इसे मैनेज कर लूँगा, एंटर करूँगा। अब मैं यहाँ पे बैकग्राउंड पे जाऊँगा और यहाँ से जाऊँगा मैं सॉलिड कलर में और इसी से रिलेटेड मैं डार्क कलर पिक करूँगा। इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा, ओके करूँगा। इस इमेज को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से जाऊँगा मैं सेलेक्ट में और यहाँ से सब्जेक्ट को सेलेक्ट करूँगा तो इसके चारों तरफ पीएनजी करने के लिए सिलेक्शन ऑन हो जाएगा। ये थोड़ा समय लगेगा इसे सेलेक्ट करने के लिए, तो इसने सेलेक्ट कर लिया। अब मैं यहाँ पे मास्किंग ऑन करूँगा तो यहाँ पे बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। इस इमेज को सेलेक्ट करूँगा, इसे पे राइट क्लिक कर मैं इसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लूँगा इसे इस तरह, कंट्रोल टी प्रेस करूँगा और इसे इस तरह मैं नीचे की तरफ ला के इस तरह इस तरह मैं रोटेट कर लूँगा, इसे इस तरह मैं मैनेज करूँगा, मैं इस तरह एंटर करूँगा। इसी का डुप्लीकेट क्लिक कर लूँगा मैं, सॉरी यहाँ पे पहले मैं इसे शेडो दे देता हूँ, इसलिए पे सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे जाऊँगा मैं एफएक्स में, यहाँ से जाऊँगा ब्लेंडिंग ऑप्शन में और यहाँ पे ये पैनल आ जाएगा। यहाँ पे ड्रॉप शेडो में जाऊँगा और यहाँ पे ये वैल्यू दे दूँगा मैं और ओके करूँगा। अब मैं इसी का डुप्लीकेट लिखा अल्ट होल्ड कर रखूँगा और यहाँ से इस तरह ड्रैग करूँगा तो इसका एक डुप्लीकेट आ जाएगा। इसे इस तरह मैं रोटेट करके इस तरह मैनेज करूँगा, मैं इस तरह ऊपर की तरफ रखूँगा, एंटर करूँगा। इसी का फिर से एक डुप्लीकेट लिखा लूँगा और यहाँ नीचे की तरफ इसे रोटेट कर लूँगा मैं इस तरह, इसे इस तरह मैं मैनेज करूँगा, मैं थोड़ा सा रोटेट कर लूँगा मैं इसे इस तरह मैं लेफ्ट साइड में रखूँगा, एंटर करूँगा। इस इमेज को थोड़ा सा मैं नीचे की तरफ रखूँगा मैं। अब मैं जाऊँगा यहाँ पर इस इमेज को पीएनजी करूँगा, तो पीएनजी करने के लिए मैं फिर से जाऊँगा सेलेक्ट में और यहाँ से सब्जेक्ट को सेलेक्ट करूँगा तो इसके चारों तरफ एक सिलेक्शन होना जाएगा। ये भी थोड़ा समय लगेगा इसे सेलेक्ट करने के लिए।
तो इसने सेलेक्ट कर लिया, पर इसने प्रॉपर सेलेक्ट नहीं किया। इस सिलेक्शन को मैं डिलीट कर लेता हूँ, कंट्रोल डी प्रेस करूँगा तो ये डिलीट हो जाएगा। अब हम दूसरा मेथड यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे जाऊँगा मैं मैजिक टूल को यूज़ करूँगा और यहाँ पे वाइट कलर पे क्लिक करूँगा तो इसके चारों तरफ ये सिलेक्शन ऑन कर देगा। इस ऊपर वाले सिलेक्शन को हटाने के लिए मैं कंट्रोल शिफ्ट आई प्रेस करूँगा तो ये रिमूव हो जाएगा यहाँ से। अब मैं यहाँ पे मास्किंग ऑन करूँगा तो ये बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। यहाँ पे मोटू को सेलेक्ट करूँगा, इसे पे राइट क्लिक करके इसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करूँगा। इसे इस तरह पकड़ूंगा और ड्रैग करके ला के यहाँ पे इस तरह रख लूँगा। कंट्रोल टी प्रेस करूँगा, इसे इस तरह मैं छोटा कर लूँगा मैं और इसे इस तरह मैं मैनेज करूँगा। मैं थोड़ा सा और छोटा कर लूँगा, मैं ऊपर की तरफ रखूँगा और इंटर करूँगा। इस इमेज को सिलेक्ट करूँगा, पीछे वाले को थोड़ा सा मैं इसे रोटेट करूँगा, ज़्यादा नहीं, इसे इस तरह मैं मैनेज कर लूँगा, मैं इंटर करूँगा। अभी इस इमेज को सिलेक्ट करूँगा, इसी का डुप्लीकेट निकालूंगा मैं और इसे ड्रैग करके सारे इमेज के पीछे रख लूँगा मैं। थोड़ा स्क्रॉल करके इस इमेज के पीछे ले लूँगा मैं। कंट्रोल टी प्रेस करूँगा, इसे थोड़ा ऊपर की तरफ रखूँगा, इसे इस तरह मैं रोटेट कर लूँगा मैं, इसे इस तरह मैं मैनेज करूँगा मैं, इस तरह रखूँगा मैं और इंटर करूँगा। इसी का डुप्लीकेट निकाल के मैं राइट साइड में भी इसे इस तरह मैं मैनेज करूँगा। कंट्रोल टी करके इसे इस तरह मैं थोड़ा सा रोटेट करूँगा मैं, इसे इस तरह मैं मैनेज करूँगा और इंटर करूँगा। अब इन सारे लेयर को इस तरह मैं सेलेक्ट करूँगा और शिफ्ट डाउन एरो से इसे थोड़ा नीचे की तरफ ले लूँगा मैं इस तरह। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा, इसी के ऊपर एक न्यू लेयर लूँगा मैं। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे कलर बॉक्स पे और यहाँ पे इस कलर पिक कर लूँगा, इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा और ओके करूँगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे ब्रश में, ब्रश में जाके जाऊँगा जनरल ब्रश में और यहाँ से सॉफ्ट ब्रश को सिलेक्ट कर लूँगा, इसे क्लोज कर लूँगा मैं। मैं यहाँ पे ब्रश को ओपन ब्रैकेट से इस तरह मैं बड़ा कर लूँगा थोड़ा और यहाँ पे इस तरह क्लिक करूँगा। यहाँ पे मोटर को सेलेक्ट करूँगा। अब मैं इन दो इमेज को सेलेक्ट करके थोड़ा सा मैं नीचे ले लूँगा, काफ़ी मुझे ऊपर लग रहा है ये, और इस इमेज को भी थोड़ा सा मैं नीचे ले लूँगा इस तरह मैं। अब इस बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा, इसी के ऊपर फिर से एक न्यू ले लूँगा मैं और यहाँ से जाऊँगा कलर बॉक्स पे और थोड़ा सा मैं और लाइट कलर पिक कर लूँगा, इसका कोड यहाँ पे आ जाएगा और ओके करूँगा। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा ब्रश को सिलेक्ट करूँगा जो कि ऑलरेडी मैंने सॉफ्ट ब्रश लिया हुआ है, इसे इस तरह मैं क्लोज ब्रैकेट से छोटा कर लूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं क्लिक करूँगा, थोड़ा और ब्रश को छोटा करूँगा, एक क्लिक करूँगा तो ये कुछ इस तरह ब्राइट हो जाएगा। अब मैं इस इमेज को सिलेक्ट करूँगा, इसी के नीचे मैं एक न्यू लेयर लूँगा मैं। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे ब्रश में, ब्रश में जाके यहाँ से सॉफ्ट ब्रश को सिलेक्ट कर लूँगा जो कि ऑलरेडी सेलेक्ट है, इसे क्लोज कर लूँगा मैं। इस कलर बॉक्स पे जाऊँगा और इसी से रिलेटेड मैं डार्क कलर पिक करूँगा नीचे की तरफ आके इस तरह इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे ओके करूँगा। अब मैं ब्रश को क्लोज बैक से इस तरह मैं थोड़ा छोटा कर लूँगा मैं और यहाँ पे मैं इस तरह से ड्रैग करके शेडो दे दूँगा मैं इस तरह। अब मैं यहाँ पे मोटर को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से जाऊँगा फिल्टर में, फिल्टर में जाके ब्लर में जाके ग्लोशियन ब्लर को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह इसका ब्लरनेस थोड़ा बढ़ा लूँगा, थोड़ा और बड़ा बढ़ा लूँगा मैं इस तरह। इस तरह मैं मैनेज करूँगा मैं, थोड़ा और कर लेता हूँ, थोड़ा सा मैं कम कर लेता हूँ और ओके करूँगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे मल्टीप्लाई को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे जाके कोई भी इफेक्ट मैं चेक कर लेता हूँ, तो यहाँ पे डार्क लाइट को रख लेता हूँ मैं, इंटर करूँगा तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरीके का दोस्तों। अब मैं यहाँ पे पेन टूल को सेलेक्ट करूँगा इस तरह। और इस प्रोडक्ट को मैं इसी के प्रोडक्ट के पीछे मैं एक न्यू लेयर लूँगा मैं और यहाँ पे मैं एक क्लिक करूँगा। यहाँ पे पहले मैं शेप को रख लूँगा, यहाँ पे यहाँ पे शेप को सिलेक्ट कर लूँगा और यहाँ पे इस तरह क्लिक करके मैं यहाँ पे इस तरह एक रेक्टेंगल टाइप में क्रिएट कर लूँगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे फिल्टर में और यहाँ से जाऊँगा ब्लर में जाके गॉसियन ब्लर को सिलेक्ट करूँगा, इसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लूँगा मैं और यहाँ पे थोड़ा सा से ब्लरनेस कर लूँगा मैं, ज़्यादा नहीं, और ओके करूँगा। इसे फिर से एक न्यू ले लूँगा, पेन टूल को क्लिक करूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं यहाँ पे भी इस तरह एक मैं शेडो दे दूँगा मैं। यहाँ पे मोटू को सेलेक्ट करूँगा, जाऊँगा फिल्टर में और यहाँ से जाऊँगा ब्लर में जाके गॉसियन ब्लर को सिलेक्ट करूँगा, इसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लूँगा और यहाँ पे भी इस तरह मैं ब्लर कर लूँगा और ओके करूँगा। तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरीके का दोस्तों। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे टॉप लेयर को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे control shift alt E press करूँगा तो इस सारी डिज़ाइन कंबाइन हो जाएंगे। अब इसे थोड़ा कलर करेक्शन कर लेते हैं। तो मैं जाऊँगा फिल्टर में और यहाँ से जाऊँगा कैमरा रॉ में और यहाँ से जाऊँगा मैं इफेक्ट में जाके यहाँ से इसका टेक्सचर बढ़ाऊँगा, थोड़ा थोड़ी सी क्लियरिटी बढ़ा लूँगा मैं और डेज को भी थोड़ा बढ़ाऊँगा मैं और यहाँ पे वेगनेट को थोड़ा माइनस करूँगा मैं इस तरह और यहाँ पे गेन को बढ़ा लूँगा मैं ट्वेंटी तक इस तरह और ओके करूँगा। कंट्रोल जे करके मैं डिज़ाइन पे आऊँगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ इमेज में और यहाँ से जाऊँगा मैं वाइब्रेंस में और यहाँ से इसका सिचुएशन थोड़ा बढ़ाऊँगा मैं और यहाँ से थोड़ा सा वाइब्रेंस बढ़ा लूँगा और ओके करूँगा। अब मैं फिर से इमेज में जाके यहाँ से जाऊँगा मैं एक्सपोजर में और यहाँ से इसका थोड़ा सा गामा बढ़ाऊँगा मैं और यहाँ पे थोड़ा सा इसका ऑफसेट बढ़ाऊँगा, ज़्यादा नहीं, इस तरह। और यहाँ पे थोड़ा सा इसका सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ मैं, इस तरह मैनेज करूँगा मैं और यहाँ पे इसका एक्सपोजर बढ़ा लूँगा थोड़ा मैं, थोड़ा सा इसका एक्सपोजर बढ़ाऊँगा मैं, ज़्यादा नहीं, इस तरह और ओके करूँगा। अब मैं फिर से इमेज में जाके यहाँ से जाऊँगा ब्राइटनेस में और यहाँ से इसका कॉन्ट्रास्ट बढ़ाऊँगा थोड़ा और थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ाऊँगा मैं और ओके करूँगा। तो फाइनली दोस्तों डिज़ाइन में रेडी हुआ प्रोडक्ट के लिए। तो दोस्तों डिज़ाइन बहुत ही क्रिएटिव और प्रोफेशनल है, इसे जरूर ट्राई करिएगा बनाने के लिए। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए।